गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो मैं बनाने आ गई हूँ किचन में सुबह की गर्मा गर्म चाय। तो मेरे साथ ही आ गया है यहाँ पर दिव्यांश और वो आप सभी को बोल रहा है हेलो। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर बना रही हूँ चाय क्योंकि सुबह मैं ना थोड़ा सा लेट उठती हूँ तो इसलिए फिर मुझे दोबारा से चाय बनानी पड़ती है। मम्मी पापा तो बहुत जल्दी सुबह को जग जाती हैं तो उन्होंने तो एक बार चाय अपनी पी ली है तो अभी टाइम हो चुका है। आ, मैं आप लोगों को टाइम बताऊं तो नौ बजे हैं अभी। तो मैं और दिव्यांश अभी सो के उठी हूँ। और ना फ्रेंड्स आज सर्दी की वजह से मेरा फेस बहुत ही अजीब सा हो रहा है, स्वेलिंग आ चुकी है मेरे ना आइज़ के आसपास जो है वो बहुत सारी स्वेलिंग सी हो रही है, जिसकी वजह से फेस मुझे भी बहुत अजीब सा लग रहा था आज अपना, क्योंकि कोल्ड मुझे इतने दिनों से हो रखा है, बहुत ज़्यादा कोल्ड हो गया है। तो मैं लाई हूँ ना अदरक की और गुड़ की बना के चाय गर्मा गर्म, तो इससे थोड़ा सा मुझे रिलैक्स फील होगा। तो दिव्यांश सुबह सुबह खा रहा है अपनी चॉकलेट वाली टॉफ़ी, तो वो ना बस कुछ ना कुछ उसका क्या है कि कुछ ना कुछ वो बोलता रहता है। तो फ्रेंड्स आप लोग भी चाय पी लीजिए गर्मा गर्म। तो मैं यहाँ पर चाय पीती हूँ, वो अपनी खा रहा है टॉफ़ी। तो उसके बाद में मैं यहाँ पर नहा धो के एकदम हो गई हूँ रेडी। तो ट्रैक्टर आ गया था, तो हम लोगों के यहाँ पे क्या है गाँव में अब ना <laughs> मतलब चक्की है, जो चक्की ट्रैक्टर पर चलती है वो फटाफट से दो मिनट में आटा पीस के चली जाती है। अब कहीं भी जाने का झंझट बिल्कुल भी नहीं है। तो फ्रेंड्स अभी <laughs> वॉशिंग मशीन लगा लगा चुके हैं, तो आज धोने हैं कपड़े और इतनी ठंड है, धूप बिल्कुल भी नहीं निकले, तो तीन चार दिन के कपड़े इतने इकट्ठे हो गए थे, तो फिर धोना ही है। अब धोना है तो क्या करें, क्या सर्दी और क्या फिर वो ठंड तो है बहुत ज़्यादा है, लेकिन धोने हैं क्योंकि काफ़ी एक दो दिन तो वेट हो गया करते करते, लेकिन नहीं हुआ। तो मैं यहाँ पर ना कपड़ों को इसमें डाल दूँगी, थोड़ा थोड़ा कपड़ा करके ना जल्दी से अच्छे से वॉश हो जाएगा। वैसे तो बोल रही थी ना कल धो लेंगे, लेकिन कपड़े फिर ज़्यादा इकट्ठे हो गए थे और पता है अचानक से ना कुछ टाइम के बाद भी धूप निकल आई थी, वरना अगर हम लोग कपड़े छोड़ देते कि चलो कोई नहीं कल धोते हैं तो सूख भी नहीं पाते। तो ना पापा यहाँ पर पानी वगैरह इसमें भर देते हैं, क्योंकि अभी घर में जो है वो समर वगैरह नहीं है, तो उसकी थोड़ा सा सुविधा नहीं है, तो बस ऐसे ही जुगाड़ वाली टंकी बना रखी है घर में, तो उसी से हमारा काम ना हो जाता है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो वूलन की होती हैं, वूलन वाले कपड़े हैं वो पहले धो लेंगे, क्योंकि बेडशीट वगैरह जो वूलन की होती है वो सबसे पहले धुल जाएंगी, क्योंकि ना बड़े बड़े जो कपड़े होते हैं उनमें ज़्यादा टाइम लगता है, छोटे छोटे कपड़े क्या है वो तो आसानी से धुल जाते हैं। तो बस, और टाइम भी हो गया था, दस ग्यारह हो गए, तो जब तक धुलते हैं कपड़े तो मैं बना रही हूँ यहाँ पर कच्चे चने की चाट। मुझे बहुत पसंद है, बिल्कुल भी बॉयल वाली अच्छी नहीं लगती। तो मैंने इसमें नमकीन, टमाटर, प्याज, नमक, मिर्च, धनिया सारी चीज़ें मिक्स करके बना ली फटाफट से चाट। तो मैं खाऊंगी। मुझे ना सादा वाली जो चाट होती है, बॉयल जो होते हैं ना चने, वो मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। तो सुबह को मम्मी ने तो अपना ये है कि अपना और पापा के बॉईल करके बना लिया था, तो मैंने बोल दिया था मेरे लिए एक कटोरी चने कच्चे छोड़ देना, मैं अपना दोपहर में बना लूँगी। तो बारह बजे के आसपास मैंने अपनी चाट खा के आ गई हूँ छत पर, और कपड़े वगैरह यहाँ पर सुखा दिए हैं मम्मी ने। तो दिव्यांश कर रहा है मेरे साथ मस्ती, उसका क्या है कुछ का कुछ ना कुछ जुगाड़ पानी चलता रहता है।
कुछ बक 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 करता रहता है। तो मेरे साथ ना मस्ती कर रहा है ना, उसका क्या है कि कोई ना कोई चीज़ उसको चाहिए। तो फ्रेंड्स मैं आ गई हूँ अब घेर में। तो घेर में लगाने वाली हूँ सानी। तो मैं यहाँ पर निकालने जा रही हूँ इसके अंदर भूस। तो काफ़ी पहले मैंने इसकी वीडियो दी थी ना, जब वो बाहर तक इसमें भूस जो है वो भरा हुआ था। दो महीने में ही भैंस ने इतना सारा भूस खा लिया, थोड़ा सा ही भूस बचा है। एक बच्चा है और एक गाय है और गाय का एक छोटा सा बच्चा है, तो उसके लिए आज करनी है सानी। तो मैं डाल रही हूँ यहाँ पर दो परात भर के डालूंगी इसमें भूस और इसके साथ मैं करूँगी सानी। तो ना भूस तो डाल दिया था <laughs> लेकिन बाद में देखा अरे पानी तो है ही नहीं। तो पहले भूस डालने के बाद फिर जाएंगे पानी लेने। और उससे पहले चैनल पर कोई भी न्यू है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए फ्रेंड्स। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलना, वरना आप लोगों को नोटिफिकेशन नहीं आएगा और व्लॉग देखना आप लोग मिस कर जाएंगे। तो फ्रेंड्स मैं जा रही हूँ, सरकारी नल लगा हुआ है पास में ही, तो वहाँ से लाएंगे सबसे पहले पानी। पानी एक बाल्टी पानी भर के मुझे लाना है। तो आधा बाल्टी तो इसमें था, लेकिन वो फिर मैंने जो पालक मेथी धनिया हो रखा था उसमें मैंने पलट दिया था। सामने जो घर है वो है हमारा, ऑरेंज जो आपको कलर दिख रहा है उसके पास आप में जो है वो हमारा घर है। तो इधर पड़ोस में लगा हुआ है सरकारी नल, तो यहाँ जो है सरकारी नल से ही पानी भरना पड़ता है, क्योंकि घेर में टंकी वगैरह, टंकी तो लगी हुई है लेकिन अभी पानी नहीं है उसमें, तो यहाँ से लेके जाते हैं। तो गर्मा गर्म <laughs> पानी आ रहा था, मैं तो उसको भी देख के मैंने सोचा थोड़ा सा पानी पी लूँ। ठंडा पानी पीने का ना बिल्कुल मन नहीं करता, ठंडा पानी तो बस भगवान बचाए। तो गरम गरम पानी आ रहा था, थोड़ा सा मैंने भी पी लिया था। मैं लेके जा रही हूँ भूस मतलब सानी करने के लिए एक बाल्टी पानी। तो दो परात तो मैंने ना उसमें भूस लिया था और इतना काफ़ी बड़ा घेर है इसमें और आप बराबर में ही इसमें हो रहा है लहाया। तो इसकी फली जो है इतनी भरी हुई फली आ रही है बहुत ज़्यादा। तो मुझे तो लगता है कि इस बार फसल में ना इसमें ना बहुत सारा ऑयल निकलेगा, तेल ही निकलता है इसमें और क्या है। तो फ्रेंड्स मुझे तो ना इतनी सर्दी हो रही है, बहुत ज़्यादा कोल्ड हो रखा है मुझे ना, फेस भी मेरा चेंज हो गया था। सुबह तो मैं डर ही गई थी मेरा अपना फेस देख के। तो एक कटोरे में लेके आई थी आटा और आटे को मैं इसमें डाल दूँगी, तो इसकी हो जाएगी सानी। तो ठंड की वजह से तो <laughs> मेरे से अपनी कोट भी नहीं उतारा गया था। एक मन तो कर रहा था कि उतार लूँ, कपड़े गंदे हो जाएं, क्योंकि आगे का ना जो हाथ होता है उसके गंदे हो जाते हैं। फिर ठंड की वजह से ना मेरे से नहीं उतारा गया था, क्योंकि ठंड हो ही बहुत रही है। आज का जो टेम्परेचर है ना वो आप लोगों को मैं बता दूं कि हमारे यहाँ पर आठ डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर है।
बहुत ज़्यादा ठंड है। तो मैं इसको ना मिला देती हूँ और मिलाने के बाद में पता छोटा वाला बच्चा तो इधर से उधर घूम रहा है कि <laughs> फटाफट से मेरे पास में आ जाए और मैं जल्दी से इसको खा जाऊँ। तो ये छोटा सा बाबू है तो वो यहाँ पर खड़ा हुआ है क्योंकि उसकी बुआ जो है, बुआ उसकी वीडियो शूट कर रही है तो वो यहाँ पर देख रहा है। तो <laughs> दोनों अपना खड़े हैं और मैं यहाँ पर इनको लगा देती हूँ। तो आटा वगैरह था उसका घर तो मैंने उसको आप छोटे वाले बच्चे को ही मैं यहाँ पर दे रही थी। तो उसमें से थोड़ा सा भूस करने के बाद में ऊपर से जो चुनी भूसी होती है, आटा जो है उसको डाल देंगे। उसके सहारे क्या होता है कि जो गाय भैंस होती है ना, बहुत आसानी से उसको खा लेती हैं। ऊपर से अगर आप ना आटा नहीं डालते इसमें तो वो खाने में थोड़ी सी मुंह इधर उधर करती है, खाने नहीं है। तो अब जो इसके ऊपर जो थोड़ा सा आटा पड़ गया है तो ये आसानी से बहुत लालच के साथ में खा जाएंगी। तो मैंने ऐसे ही आधा थोड़ा सा डाल दिया तो उसमें और थोड़ा सा डाल दूँगी इसमें, तो दोनों आपस में मिल बांट के खा लेंगे। और बच्चे को तो आप लोगों ने मेरी वीडियो में देखा ही है ना, दिव्यांश मेरे साथ में आता है भागा भागा कि काऊ को लीफ खिलानी है, काऊ को रोटी देनी है। उसको वो मानता नहीं है बिल्कुल भी। अभी मेरे साथ में नहीं है क्योंकि वो घर पे लगा हुआ है, वो देख रहा है उस टीवी अपने जो उसमें कार्टून वगैरह आते हैं वो देखने में लगा, इसलिए मेरे साथ में आप लोगों को वो नहीं दिख रहा, वरना दो मिनट के लिए भी नहीं रहता है वो। जहाँ भी जाना है कुछ भी करना है वो साथ में ही आता है। तो उसी के <laughs> चक्कर में वो अपने घर पे है। तो मैंने ना इन दोनों उनके लिए रख दिया है। मैं जा रही हूँ अपना हैंड वॉश करने के लिए। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।